हलो वीवर्स, वेलकम टो यूटूब चनल, केसर का उप्योग, रूप और सहत के देखभाल के लिए, केसर स्वास्ति के लिए बहुत फायदेमन होता है, केसर की खुच्वे बहुत तेज होती है, केसर को विभिन प्रकार के वियंजरों में डाल कर खाया जाता है, भारत में के केसर यानि जाफरान कश्विर में पैदा होता है, गर्म पानी में डालने पर केसर से गहरा पीला रंग बनाया जाता है, पेट संबन्दित परेशानियों का इलाज के लिए केसर बहुत फायदेमन है, चोट लगने या जुछ लशने पर भी केसर का लेब लगाने से फायदा होता है अई यह हम आपको बताते हैं केसर के गुनों की जानकारी देते हैं साफरा नीन हिंदी केसर के गुन चंदन को केसर के साथ घिसकर इसका लेप माथे पर लगाने से सिर आखों और दिमाग को शितलता मिलती है इस लेप को लगाने से सिर दर्ड मेराहत मिलती है बच्चों को अगर सरदी और जुखाम की समस्या हो तो केसर का दूद सुबह शाम पिलाने से बच्चे की सरदी और जुखाम मेराहत मिलेगी गैस और आसिडिटी से रहा दिलाने में काफी मदद करता है यह हमारा पाचन क्रिया अतिसार में भी केसर बहुत फायदेमन है अतिसार होने पर केसर को जायफल आम की गुटली सोन को पत्थर पर पानी के साथ गिसकर इसकालेप लगाने से फायदा होता है महिलाओं के लिए केसर बहुत फायदेमन होता है महिलाओं की कई शिकायतें जैसी मासिक चक्तर में आनियमिक्ता गर्भ शे की सूजन मासिक चक्तर के समय दर्द होने जैसे समस्याओं में केसर का सेवन करने से अराम मिलता है तोचा के जुलने से या छोट लगने से केसर के लिप लगाना चाहिए इससे तुरंट फाइदा होता है और नई त्वचा का निर्मान जल्थ होता है केसर को दूत के साथ पीने से शारेरिक शक्ति बढ़ती है किद्मी और लीवर के लिए भी केसर काफी फाइदे मन होता है ये बलाइडर और लीवर की समस्याओं को ठीक करने में मदद करता है और एक्ट शुद्धी करन करता है अर्थरेटीस के मरीजों के लिए भी केसर बहुत लाग्कारी होता है ये जोडों के दर्द से भी राहा दिलाता है ये ठकान को दूर करता है और मांस्पेशियों को राहत पहुंचाने का काम करता है अनिद्रा की शिकायत को दूर करने में भी केसर काफी उप्योगी होता है इसके साथ ही ये अफसाद को भी दूर करने में मदद करता है रात को सोने से पहले दूद में केसर डाल कर पीने से अनित्रा की शिकायद दूर होती है केसर में क्रोसी नाम का तद्व पाया जाता है जो वग्यानिक रूप से बुखार को दूर करने में उप्योगी माना जाता है इसके साथ ही ये एक एकाग्रदा, समरन, शक्ति और रिकॉल्ज श्म्ता को भी बढ़ाने का काम करता है आखों की परिशानी को दूर करने में भी मददकार होता है केसर एक हालिया शोध में ये बात सामने आई है जिस पती भागी ने केसर का सेवन क्या उसकी नजरें बहतर रही ये मुथ्या को दूर करने में भी मदद करता है केसर मसोडों की परिशानी को भी दूर करता है मसोडों को सूजन और जखमों को दूर करता है इसके साथ ही ये मुख और जीट की तकलिफों से निजाद दिलाता है कैसे करे केसर का इस्तेमार केसर खार पधारतों की सुगन और स्वाद में अधाफा करता है केसर को खीर, बिडियानी, मिठाई और दूद आदी में इस्तेमार जा सकता है दूद में केसर मिला कर पीनी से तवचा का सामलापन दूर होता है केसर चुने असली केसर केसर बहुत महंगा होता है कई नकली उतपादों पर केसर या रंग चड़ा कर उसे केसर के नाम पर बेचा जाता है असली और नकली केसर की पहचान करने के लिए आप गर्म पानी अत्वा दूद में थोड़ा सा केसर डालिए अगर वे फोरन रंग छोड़ दे तो समझ जाएए कि वह नकली है असली केसर कम से कम 10 से 15 मिनिट बाद गहरा लाल रंग छोड़ता है और साथ ही महिकने रगता है तो दोस्तों यह थे कुछ केसर का उपियो ग्रूप और सहरत के लिए देखभाल आप इसे जरूर ट्राइक कीचिए थैंक्स पर वच्छिन आवर वीडियो प्लीज लाइकन सब्सक्राइब आवर चानल थैंक्यू बाई